नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षा न्यूज़ यूट्यूब चैनल पे। Friends, Rajasthan police sub inspector SI का जो है ऑनलाइन फॉर्म जो है वो आज से जो वो स्टार्ट हो गया है। और जिन बच्चों ने भी जो है वाली वीडियो नहीं देखी है पिछली वीडियो, तो वो जो है वो सारी वीडियो देख लें उसमें, क्योंकि मैंने सारा कुछ प्रोसेस बताया गया है। बट मैं इस वीडियो में भी बताऊंगा कि आपको फॉर्म जो है देखिए आज से स्टार्ट हो गया है, लास्ट डेट कब तक है और अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, फ़ीस पेमेंट क्या है, मतलब ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस वीडियो में जो है मिल जाएगी। बच्चा अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको latest notification, results, admit card की जानकारी जो है आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं फिर video. Friends, Rajasthan SI sub inspector online form 2021, इसका जो नोटिफिकेशन है एक हफ्ते पहले जो है वो रिलीज़ कर दिया गया था और मैंने आपको उस टाइम भी बताया था जब इसका ऑनलाइन फॉर्म जो है स्टार्ट होंगे, मैं जब भी जो है आपको एक बार वीडियो बना के मैं बता दूंगा। तो मैं वो वीडियो लेके आ गया हूँ और बच्चा इसको ध्यान से देखना वीडियो को, इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है राजस्थान पब्लिक सर्विस की तरफ से निकल के आ रही है, जिसे बोलते हैं आरपीएससी। सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है, एसआई की जो है इसमें पोस्ट रखी गई है, जिसका बच्चा जो है बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है zero eight exam slash one two thousand twenty and two thousand twenty one short detail notification, ये आपको स्क्रीन पे भी देखने को मिल रहा होगा। अब चलते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रखी गई है और क्या इंपॉर्टेंट डेट्स नहीं रखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज से जो है फॉर्म 9 तारीख 9 फरवरी से आज से फॉर्म भरना जो है स्टार्ट हो गए हैं, जिसकी आपको जो है एक महीना जो है इसमें आपको टाइम दिया गया है 10 मार्च 2021, 10 मार्च 2021 तक जो है आप इसका जो है ऑनलाइन फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। और इसकी एग्ज़ाम डेट, एडमिट कार्ड के बारे में अभी कुछ नहीं बताया गया है, बट जब भी आएगा हमारे चैनल जो द्वारा जो है आपको बता दिया जाएगा। इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस यानी फॉर्म की फ़ीस क्या रखी गई है, क्या नहीं रखी गई है, वो भी देख लेते हैं। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से साढ़े तीन सौ रुपये लिए जा रहे हैं। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से साढ़े तीन सौ रुपये लिए जा रहे हैं। और जो बच्चे जो है ओबीसी में आते हैं एनसीएल में, उनसे जो है टू फिफ्टी रुपीज़ लिए जा रहे हैं। और एससी एसटी वाले बच्चों से जो है वन फिफ्टी रुपीज़ लिए जा रहे हैं। अगर आप अदर स्टेट से भरते हो तो आपको जो है सामान्य यानी जनरल में ही जो है आपको फॉर्म भरना होगा। आप इसका भारत के आप किसी भी कोने में रहते हो तो भी आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब बात करते हैं एज की। एज क्या रखी गई है और एज क्या नहीं रखी गई है वो देख लेते हैं। एज का क्राइटेरिया क्या है। एज की बात करें तो आपकी एज की जो काउंट की जाएगी, यानी कहते हैं जो एज, जो लिमिट आपकी जो है होनी चाहिए एज कम से कम 20 और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 25, यानी 20 से 25 साल के जो भी स्टूडेंट हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन बिल्कुल दिया जाएगा, एस सी एस टी को 5 साल का और ओबीसी वाले बच्चों को 3 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। वैकेंसी कितनी आई है तो वैकेंसी देखिए साढ़े आठ सौ प्लस वैकेंसी है, एट फिफ्टी सेवन वैकेंसी है एस आई की। अभी जो है मैं आपको फिजिकल के बारे में बताऊंगा, इसमें फिजिकल में क्या बोला गया है और क्या नहीं बोला गया है। उससे पहले देख लेते हैं क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, बैचलर ऑफ डिग्री चाहिए, सिर्फ आपको ग्रेजुएशन पास चाहिए इसमें, bachelor of degree and stream, मतलब आप आ, सिर्फ ग्रेजुएशन पास होने चाहिए, कोई मतलब नहीं आप किसी से भी पास हो किसी से ही फेल हो, बस पास होने चाहिए, फेल नहीं सॉरी, आपको ग्रेजुएशन पास चाहिए और इस फॉर्म को भरने के लिए। अब देखते हैं इसमें क्या कौन कौन सी पोस्ट है, तो और इसमें सब इंस्पेक्टर एपी की पोस्ट है, आईपी में भी पोस्ट आ रखी है, मतलब वो सारा जो है आप नोटिफिकेशन देख लेना, आप कैटेगरीज वाइज जो है बहुत बड़ी हो जाएगी वीडियो, वो सारी चीज़ें जो आपको देख लेना। मैंने आपको बताया 857 जो है पोस्ट है राजस्थान एसआई की, और एरिया वाइज भी मैं हर जगह आपको पोस्ट देखने को मिल जाएगी। अब मैं बात करता हूँ फिजिकल की। इसमें फिजिकल में क्या बोला गया है और क्या नहीं बोला गया है, फिजिकल के फिजिकल के बारे में देख लेते हैं, यानी भाग दौड़ के बारे में, जो रनिंग, चेस्ट, हाइट जो आपकी नापी जाएगी वो सब देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेल कैंडिडेट के लिए, कैटेगरी हाइट। मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट है 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए, फीमेल के लिए जो है 152 सेंटीमीटर जो है वो हाइट होनी चाहिए। चेस्ट की बात करें तो 81 और फुलाने के बाद जो है 86, और फीमेल के लिए चेस्ट नहीं होती। और आपका जो इसमें फोर फाइव हाँ, वेट जो वेट जो है इनके लिए नहीं है, मेल कैंडिडेट के लिए वेट नहीं है। फीमेल के लिए जो वेट है 47.5, यानी इससे ऊपर का ही जो है वो वेट होना चाहिए, ठीक है। तो फिजिकल में इतना कुछ खास नहीं है, सिर्फ आपकी हाइट देखी जा रही है, चेस्ट देखी जा रही है और वेट देखा जा रहा है, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। फॉर्म दोनों भर सकते हैं, मेल फीमेल आप कोई भी हो, इस फॉर्म को जो है ज़रूर से ज़रूर भरना। वैसे ही पता ही है वैकेंसी बहुत कम आती है राजस्थान जैसी राज्य में, जो बहुत दिक्कत होती है वहाँ पे, है ना। एसआई की पोस्ट है और इस अब आ, और आगे जो है पटवारी की भी आने वाली काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट है जो है राजस्थान में वो आपको देखने को मिल सकती है। सिर्फ राजस्थान के बच्चे ही नहीं इसे अप्लाई कर सकते, कहीं आप सोच रहे हो, लेकिन जो बाहर के भी बच्चे हैं जैसे यूपी के हैं, उत्तर प्रदेश के हैं, हरियाणा के हैं, पंजाब के हैं, और मैं जो भी आसपास के मध्य प्रदेश हो गया, एमपी, कहीं के भी हो, दिल्ली के भी हो, आप इसको फॉर्म को जो है भारत के आप किसी भी कोने में रहते हैं बट आप इस फॉर्म को जो है अप्लाई कर सकते हैं। बट कंडीशन उसकी यही है, आपको जो है जनरल कैटेगरी में ही फॉर्म भरना पड़ेगा। आप अदर स्टेट से फॉर्म भरते हो तो जनरल कैटेगरी में ही आपको इसका फॉर्म भरना पड़ेगा, ये इतनी सी बात है बस। और फीस जो मैंने आपको बता दी, साढ़े तीन सौ रुपये फ़ीस लिए जाएंगे आपसे अगर आप बाहर से भरते हो। और राजस्थान वाले बच्चे जो एस सी एस टी में आते हैं उनसे डेढ़ सौ रुपये, general general E W S से साढ़े तीन सौ रुपये। फॉर्म जो है ये भी एक महीना पूरे, आज से एक महीना चलते हैं फॉर्म पूरे, दस तीन दो हज़ार इक्कीस, दस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक जो है आप इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन फॉर्म जो है वो भर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। और फिजिकल का मैंने आपको बता दिया। अभी भी अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है इस भर्ती के रिगार्डिंग तो आप जो है मेरे को कमेंट सेक्शन पे बता देना कि सर जो है ये मेरे को समझ में नहीं आया। एज मैंने आपको बता दिया है और इसका एग्ज़ाम डेट अभी तक जो है इन्होंने बताया नहीं गया। एज 20 से 25, एज रिलैक्सेशन 28 तक मिल जाएगा और 30 तक एस सी एस टी वाले बच्चों को वो मिल जाएगा। क्वालिफिकेशन इसमें ग्रेजुएशन पास चाहिए बस, और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए इसमें। तो ये इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को है ना बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों पे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी वीडियो का जो है नोटिफिकेशन जो है आपसे मिस ना हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ एंड करते हैं और आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों से ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें। फ्रेंड्स बहुत बहुत thank you.